फूलपुर सीट पर गरमाई सियासत, BJP उम्मीदवार के लिए क्यों वोट जनता से मांगने लगी सपा की विधायक? अखिलेश ने एक वक्त दिया था इस महिला नेता का साथ, लेकिन अब क्यों जनता के बीच अखिलेश को ही अपनी हालत के लिए ठहरा रही जिम्मेदार? BJP का अगर साथ देना ही था तो सपा विधायक पद से दे देती इस्तीफा, फिर करती प्रचार, लेकिन ऐसा नहीं किया। एक बार फिर से अखिलेश को दे दिया धोखा। एक तस्वीर अब की है, एक तस्वीर तब की थी। दोनों तस्वीर में एक खास चेहरा है। उस चेहरा को कभी सपा अध्यक्ष Akhilesh yadav ने फर्श से उठाकर अर्श तक पहुंचाया था, लेकिन वक्त बदला तो वो भी बदल गई। ऐसी बदली कि सबकी जुबां पर एक ही बात आ गई, विश्वास को तो इन्होंने धोखा दे दिया। राज्यसभा चुनाव के वो दिन याद तो होंगे ही जब उनके साथ सपा के बागियों ने अखिलेश के विश्वास को धोखा दे दिया, BJP के आठवें उम्मीदवार को जीत दिला दी, अखिलेश के उम्मीदवार को हार का सामना करना पड़ा। अब एक बार फिर उसी रास्ते पर ये चल पड़ी है। अब चली हैं तो प्रयागराज की फूलपुर विधानसभा सीट पर हो रहे उपचुनाव में सियासत गर्मा गई है। Akhilesh yadav की सपा की महिला विधायक पूजा पाल BJP प्रत्याशी के समर्थन में वोट मांग रही है। पूजा पाल samajwadi party से बगावत करने वाली कौशाम्बी की चायल विधानसभा सीट से विधायक है। पूजा पाल खुलकर BJP के समर्थन में आ गई है। वो BJP प्रत्याशी दीपक पटेल के समर्थन में जनसंपर्क कर वोट मांग रही है। पूजा पाल ने इसी साल हुए राज्यसभा चुनाव में भी क्रॉस वोटिंग कर BJP को समर्थन किया था। इसके बाद कई बार वो सीएम योगी और डिप्टी सीएम Keshav Prasad Maurya से मुलाकात कर चुकी हैं। कुछ महीना पहले अपने पारिवारिक मंदिर के जीर्णोद्धार कार्यक्रम में उन्होंने डिप्टी सीएम Keshav Prasad Maurya को मुख्य अतिथि के तौर पर बुलाया था। सियासी हलकों में पूजा पाल के BJP से नजदीकियों के कयास लगाए जा रहे थे। फूलपुर उपचुनाव में सपा विधायक पूजा पाल खुलकर BJP के समर्थन में चुनाव मैदान में उतर गई हैं। पूजा पाल के BJP के पक्ष में प्रचार करने के कुछ वीडियो भी सोशल मीडिया पर सामने आए हैं। वीडियो में पूजा पाल कह रही हैं, उनके पति राजू पाल की हत्या के आरोपी अतीक अहमद और उसके भाई अशरफ के खिलाफ सीएम योगी ने ही कार्रवाई की थी। पूजा पाल ने कहा, जिसे उन्होंने न्याय दिलाया हम उसके साथ हैं। अतीक अहमद से लड़ना काफी कठिन था, लेकिन योगी ने न्याय दिलाने का काम किया। 18 साल से अतीक से लड़ रहे थे। पूजा ने कहा, जिसने हमारा और हमारे समाज का सम्मान बढ़ाया हम उसके साथ हैं। पूजा पाल ने लोकसभा चुनाव में भी samajwadi party से दूरी बनाई रखी थी। वो Akhilesh yadav या सपा के अन्य किसी नेता के साथ मंच पर नजर नहीं आई, तो ऐसा उन्होंने तब क्यों किया था जब योगी ने उनके साथ बहुत ही अच्छा किया, उनकी मदद की, तो उसी वक्त क्यों नहीं लोकसभा चुनाव में उन्होंने योगी का खुलकर साथ दिया? ये भी एक सवाल है।
हालांकि लोकसभा चुनाव में वो खुलकर BJP प्रत्याशी के लिए प्रचार नहीं की, लेकिन फूलपुर उपचुनाव में वो खुलकर BJP प्रत्याशी के लिए प्रचार कर रही हैं और पर्चे भी बांट रही हैं। उनके प्रचार का वीडियो सोशल मीडिया पर तेजी से वायरल हो रहा है। अतीक अहमद के भाई अशरफ को 2004 के विधानसभा चुनाव में शहर पश्चिमी से हराने के कुछ महीने बाद ही पूजा पाल के पति राजू पाल की गोली मारकर हत्या कर दी गई थी। राजू पाल ने बसपा के टिकट पर चुनाव लड़ा था। फूलपुर विधानसभा सीट ओबीसी बाहुल्य है। यहां पर कुर्मी और यादव मतदाताओं की संख्या काफी अधिक है। यही कारण है कि BJP हर बार किसी पिछड़ी जाति से जुड़े व्यक्ति को ही चुनाव मैदान में उतारती है। इससे पहले प्रवीण पटेल यहां से विधायक थे। उनके सांसद बनने के बाद दीपक पटेल को भाजपा ने उपचुनाव में टिकट दिया है। दीपक की मां केसरी देवी पटेल फूलपुर से सांसद भी रह चुकी है और दीपक करछना सीट से बसपा के टिकट पर विधानसभा पहुंच चुके हैं। बाद में उन्होंने BJP का दामन थाम लिया। बहरहाल पूजा पाल ने प्रयागराज के जिस फूलपुर विधानसभा सीट पर प्रचार किया है, वहां सपा मुखिया Akhilesh yadav जनसभा को संबोधित करेंगे। अब देखने वाली बात है पूजा पाल पर akhilesh yadav क्या प्रहार करेंगे, किस तरह से उनके वार पर अखिलेश पलटवार करेंगे, किस उपमा से पूजा पाल को नवाजेंगे।